जो चुनाव 11 एप्रिल को हुआ था उसका रिपोर्ट्स का स्कूरूटिनी और एग्जामिनेशन करने के बाद और रिपोर्ट्स मिलने के बाद एलेक्शन कमिशन ने 168 पोलिंग बूट्स में रिपोल करने का निन्नेग लिया है यह रिपोल 12 में यानि की संडे 12 में संडे को साथ मौर्निंग 7 ओकलॉक टू शाम 5 ओकलॉक यह रिपोल होगा यह रिपोल में 168 में वेस्ट रुपरा डिस्टिक्ट में 66 सिपाई जला में 57 गोमती में 28 और सौथ रिपोरा में 17 पोलिंग स्टेशन्स में 17 पोलिंग स्टेशन्स में यह रिपोल का जो टाइमिंग है मैंने जैसे आपके बता है 7 to 5 ओ पहले जैसा ही टाइमिंग है और इसके लिए टोटल नंबर ओफ एलेक्टर्स ए रिपोल में जो होंगे 1,41,251 यह सारे पोलिंग स्टेशन्स पोलिंग स्टेशन्स का सिमना, मोहनपूर, बमुटिया, बर्जला, रामनगर, तौन बर्दवाली, प्रतापगट, बदरगाट, खोयरपूर, मजलिशपूर, मंदई बजार, टकरजला, गोलागाटी, कमला सागर, बिशालगट, चरीलाम, बॉक्सनगर, नालचर, सोनामुरा, धनपूर, बागमा, रादाकिशोरपूर, मातारबाडी, काकराबन, सालगरा, राजनगर और बेलोनिया, यह पोलिंग स्टेशन्स में रिपोल होगा, अलग-अलग प्लेसस में, अलग-अलग-अलग असेमली सेग्मेंट्स में, नंबर ओफ पोलिंग बूट्स अलग-अलग है, खोयरपूर में 18 और बिशालगड में भी 18 पोलिंग बूट्स में होगा, जबकि सिमना, सोना मुरा और बरजला में एक पोलिंग बूट्स में होगा, बाकी में इन बिट्वीन दे नंबर है, सो यह रिपोल के लिए जो भी एर्रेंजमेंट्स करने हैं, संडे को होगा, उसका हम लोग पूरी तरह से व्यवस्ता करेंगे, हमारे पास भी अभी Central Forces का भी एक टुकड़ा आ चुका है, और उसी को हम लोग Central Forces को यूज करते हुए, हम लोग इसमें पोलिंग स्टेशन में क करेंगे और व्यवस्ता करेंगे सब जगह में, वही वेब कास्टिंग, वेब कामरा और या तो, and we'll also keep micro observers, and also sector officers, क्योंकि हमारे पास अभी number of polling booths are less, we may have more sector officers, but one sector officer will cover lesser number of booths, तो उनका निगरानी और अच्छा रहेगा, इस तरह से हम लोग ये करेंगे, और जो कुछ बाद मे जो भी information मिलेगा आपको फिर बताएंगे